नमस्कार, हमारी खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सुमित चौधरी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 24 अक्टूबर से लगातार सुदर्शन न्यूज ओवैसी बंधुओं के खिलाफ एक मुहिम चला रहा है, जिसमें हम उन तमाम बातों का खुलासा कर रहे हैं कि किस तरीके से ये दोनों भाई मिलकर एक खास समुदाय, अल्पसंख्यक समुदाय को बरगलाने का, युवाओं की मानसिकता को बदलने का और इस देश को तोड़ने का काम कर रहे हैं। उन तमाम चीजों को हम जनता के सामने रख रहे हैं और साथ ही साथ सुदर्शन न्यूज की इस मुहिम को लगातार जनता का समर्थन मिल रहा है। इसी कड़ी में आज हमने Muslim युवाओं को आमंत्रित किया है, जिससे हम जानने की कोशिश करेंगे और अपने तमाम युवा दर्शकों को यह बताने की कोशिश करेंगे किस किस तरीके से ये दोनों भाई मिलकर देश के युवाओं को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, कैसे उनकी मानसिकता को बदलने की कोशिश की जा रही है और किस तरीके से नुकसान इस देश की जनता को पहुंचाया जा रहा है। और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि क्या ओवैसी बंधु अकबरुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी अपनी इस चाल में कामयाब हो पाएंगे। खास मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, उनका परिचय भी आपसे करवाएंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं किस तरीके से अकबरुद्दीन ओवैसी अपने भाषणों के दौरान जनता को और युवाओं को भड़काने का काम करता है।
पुलिस कस्टडी में कितने मुसलमान लड़के मरे गए या मारे गए? मारे गए, हो सकता है मारे भी गए। हमारे स्टेट में मारा एक भी नहीं मरता, क्योंकि हम जिंदा हैं। वहां के मुसलमानों का इत्तेहाद जिंदा है, उनका ईमान जिंदा है, उनकी ताकत जिंदा है। आप भी वैसा इत्तेहाद पैदा कर लो, वैसी ताकत बना लो और आप में उस तरीके से ईमान को आप एक जगह ला लेंगे तो किसी मां का जना हमारे बच्चों को मारना तो छोड़ो, नजर उठा के नहीं देख सकता।
तो समझा जा सकता है किस तरीके की भाषा का प्रयोग यहां पर किया जा रहा है और किस तरीके से जनता को और युवाओं को भड़काने का काम किया जा रहा है और कैसे इस देश के अंदर अस्थिरता पैदा करने की कोशिश ओवैसी की तरफ से की जा रही है। अपने मेहमानों से आपका परिचय करा देते हैं, युवा हैं और उन्हीं से ये जानने की कोशिश करेंगे किस तरीके से नुकसान यहां पर देश के युवाओं को पहुंचाया जा रहा है। मेरे साथ इरफान खान साहब हैं, बिजनेसमैन हैं, वकार सिद्दीकी साहब हैं, ये भी बिजनेसमैन हैं, इसरार त्यागी साहब हैं, बिजनेसमैन हैं, अरशद चौधरी साहब ये भी बिजनेसमैन हैं, फिरोज खान साहब हैं, प्रबंधक हैं मदरसा मौलाना मोहम्मद अली जोहार के। सबसे पहले मैं यहां पर इरफान खान आप ही के पास आना चाहूंगा। वीडियो आपने देखा, प्रतिक्रिया आपने देखी, क्या कहना है आपका? ये भाषा क्या कह रही है? युवाओं को चोट पहुंचाई जा रही है कहीं ना कहीं।
इरफान खान साहब,
यस। ये भाषा जो युवाओं को वाकई में काफ़ी अपने ओर आकर्षित करती है, जिससे मुसलमान पे काफ़ी ये होगा, इत्तेहाद जो है, इत्तेहाद वो काफ़ी ये होता है,
नुकसान पहुंचाया जा रहा है, बिल्कुल
नुकसान पहुंचाएगा, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कतें होगी।
नहीं ये कहना,
जो हमारा जो Hindu मुसलमान का एक एकता है उसको अखंडता अखंडित तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
हाँ, तोड़ने की कोशिश की जा रही है, हाँ।
ऐसा एक हिंदुस्तान में नहीं होना चाहिए।
हाँ,
और यही हमारा ये एक स्टूडेंट होने के नाते, एक बिजनेसमैन में मैं यही अपने भाइयों को मशवरा दूंगा कि ऐसी बातों में न फंसे वो, और अपने भाईचारा आपस में इत्तेहाद इत्तेहाद जो है वो कायम रखें।
नहीं, कहा यह जा रहा है बार बार कि अगर हम, हम हमारे यहां पर इस तरीके की बात होती या हमारे स्टेट के अंदर ऐसी कोई बात होती तो हमें कोई छू नहीं सकता था। जो भाषा उपयोग कर रहा है, मैं उस बात पर भी नहीं जाना चाहता हूं, आपने वीडियो देखा ही है किस तरीके की ये भाषा है, पूरी तरीके से भड़काने की बात है, युवाओं की मानसिकता बदलने की बात है। आपको क्या लग रहा है यहां पर इसरार त्यागी साहब, ये जो भाषा है, बार बार जो तमाम Muslim लोग हैं, अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं, वो बार बार जोड़ने की बात करते हैं। ऐसे कई शख्सियतें हुई हैं Muslim समुदाय के अंदर भी जिसे लोग अपना आइडल मानते हैं। क्या Ovaisi बंधु इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करके उन तमाम मंसूबों पर जो इनसे पहले उन महान शख्सियतों ने इस देश को जोड़ने का काम किया है, उन तमाम शख्सियतों के मंसूबों पर पानी नहीं फेर रहे हैं?
बिल्कुल फेर रहे हैं।
हम्म।
एक्चुअली क्या है कि ये लोग अकेले एक Muslim का नुमाइंदा बनना चाहते हैं कि हम मालिक हो जाएं पूरी Muslim का, ठीक है।
हम्म।
अब ये अकेले अगर मालिक हो ही जाएं तो ये देख लीजिए कि इस तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल करके ये करेंगे क्या।
हम्म।
और मैंने तो और भी इनका क्लिप देखी है, ये तो यहाँ तक कह देते हैं कि भाई ये माइक ना होता, इस मेरे हाथ में ये बंदूक होती तो कुछ और ही आलम होता यहाँ का, शायद आज तक इतने लोग नहीं मरे हैं जितने अभी यहाँ मर चुके होते।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और और भी उस तरह के कहा, जबकि हमारे गाय के ऊपर भी इन्होंने बोल दिया, गौ माता है, देखिए जब हम उसको कोई कोई भी धर्म दे, उसको जब इतनी इज्जत दी जा रही है कि उसको माता कहा जा रहा है, तो आप उसके ही ऊपर क्यों अपनी बातों को लेके जा रहे हैं, अपनी पूरी राजनीतिक उसी के ऊपर चला रहे हैं पूरी राजनीति अपनी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जबकि हमारे यहाँ पे देवबंद में इस पे फतवा भी आ चुका कि आप ये गाय का जो भी है ये आपको हराम है, लेकिन फिर भी लोगों को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म। हम्म।
ये चाहते हैं, समझते हैं कि हम इस तरह की लाइनें बोलेंगे और हम जो है ऊपर उठ के आएंगे और मालिक बन जाएंगे।
हम्म। ठीक, हम्म, ठीक है।
ये एक वही चाल है।
फिरोज खान साहब, अगर इस भाषा का प्रयोग किया जाएगा, नुकसान किसे पहुंचाया जा रहा है?
देखें, Ovaisi बंधुओं को ना कुरान की जानकारी है, ना Isalam की जानकारी है, ना हदीस की जानकारी है।
हम्म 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 ये महत्वपूर्ण है।
पैगंबर Isalam ने <clears throat> फरमाया है कि वतन की मोहब्बत ईमान की अलामत है।
हम्म
जिसका ईमान जो वतन से मोहब्बत करता है वो उसका ईमान का सबूत है, वो उसकी ईमान की गारंटी है।
हम्म हम्म
और Ovaisi बंधु ये अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मैं तो इन्हें मुसलमान ही नहीं मानता।
इस पार्टी का तो उदय ही इसलिए हुआ था कि हैदराबाद को Bharat देश से अलग किया जा सके और वही मंसूबे बार बार नजर आते हैं।
देखें जो आ, जो कोई भी सही, <clears throat> चाहे Ovaisi सही चाहे कोई सही, जो लोग कुरान और हदीस को नहीं मानते, अल्लाह के नबी के बताए हुए रास्तों पर नहीं चलेंगे और अल्लाह की जो बातें हैं उन पर नहीं चलेंगे, वो मुसलमान नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और Ovaisi बंधु तो काफिर हैं, ईमानदारी के साथ मैं कह सकता हूं पूरी तरीके से।
हम्म
उन्हें मुसलमान कहलाने का कोई हक ही नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि Isalam इजाजत नहीं देता हिंसा की।
हम्म हम्म
अगर Isalam हिंसा की इजाजत देता तो अब से चौदह सौ साल पहले जाइएगा आप, यहाँ पर जितना भी हिंदुस्तान में था, ये हम सब मुसलमान जो हुए हैं, अधिकांश मुसलमान नब्बे फीसदी से भी ज्यादा वो हिंदुओं से कन्वर्ट हुए हैं।
हम्म हम्म
और आज भी देख लीजिएगा, अगर इस, उस तरीके का Isalam होता जिस वक्त का जैसे Ovaisi बंधु कर रहे हैं ये, तो ये Isalam नहीं फैलता।
हम्म हम्म
Isalam फैला मोहब्बत से, Isalam है प्यासे को पानी पिलाने का नाम, Isalam है भूखे को खाना खिलाने का नाम, Isalam है किसी के पैर से कांटा निकालने का नाम। Isalam ये नहीं है ये गंद, ये गंदगी फैला रहे हैं। और ये हिंदुओं के नहीं, ये मुसलमानों के भी दुश्मन है।
इनका नहीं, लेकिन ये उन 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 चीजों के अलावा इनका ये कहना है कि जो अरब देशों के अंदर जिस तरीके का कानून है वो आप अपनाइए, अगर आपको कोई एक खरोच करता है तो आप उन्हें जान से मार दीजिए।
अगर अरब देशों के कानून पर चला जाएगा तो Ovaisi को बीच चौराहे पर खड़े करके फांसी लगा दी जाएगी। Ovaisi अगर उस कानून की बात करेंगे, क्योंकि वहां पे इस तरीके का कानून नहीं चल सकता, बरगलाने वाला, दहशत फैलाने वाला, ये तो दहशतगर्द है, ये मुसलमान है कब?
हम्म हम्म
इन लोगों को तो फांसी पर लटका दिया जाएगा वहां। अगर ये ऐसे कानून की बात करेंगे सऊदी अरब वाले की, तो ये हम बोल नहीं सकते वहां पे। ये ये हिंदुस्तान है, ये इनकी खुशनसीबी है, हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं, क्योंकि ये एक लोकतांत्रिक देश है, यहाँ पे अपनी बात कहने का हर आदमी को अधिकार है।
हम्म
तो Ovaisi जैसे लोग, ये तो दहशतगर्द हैं। Ovaisi Ovaisi हुए और भी हैं कई सारे, योगी आदित्यनाथ हैं, ये सब लोग देश को तोड़ने वाले हैं।
हम्म नहीं, हमने हम उस पर भी एक दिन बात करेंगे जो आप बात कर रहे हैं, चाहे वो प्रवीण तोगड़िया साहब हो या फिर या, या, या योगी आदित्यनाथ हो, उस पर भी।
प्रवीण तोगड़िया, ये ये उनको अपना आदर्श मानते हैं।
हाँ बिल्कुल ठीक, नहीं जो भी है वो तमाम मुद्दे जो हैं उस पर भी हम एक दिन बैठकर बात करेंगे, उस पर भी हम एक खास कार्यक्रम लेकर आएंगे। लेकिन आज मुद्दा जो हमने Ovaisi के लिए रखा है, जिसपे हम तमाम वो करतूतें जो इन दोनों भाइयों की तरफ से की जा रही हैं और जो एक खुद को Muslim समुदाय का एक रहनुमा या यूं कहा जाए कि एक खास हितैषी बताने की जो कोशिश की जा रही है, सवाल यह है कि अगर इस तरीके की भाषा का उपयोग किया जा रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि अगर हमारे राज्य में या हमारे हैदराबाद के अंदर इस तरीके की करतूतें हुई होती या जिस तरीके के हादसे कुछ राज्यों में हुए हैं तो हमारे ऊपर कोई इस तरीके की उंगली नहीं उठा सकता था, हम कुछ भी कर सकते थे।
ये सबसे ये ये रहनुमा नहीं है।
हम्म
सबसे बड़ा दुश्मन अगर मुसलमानों का कोई है तो Ovaisi बंधु हैं और ये मुसलमानों को जो मुख्य धारा है उसको से तोड़ने का काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखें, मुसलमानों ने, ये Ovaisi को मालूम नहीं है, जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो हजारों उलमाओं ने हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए कुर्बानियां दी और ऐसा कहीं से कहीं तक भी कहीं भी ये अपना Isalam लाना चाहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये Isalam से इनका कोई लेना देना नहीं है, इनका कुरान और हदीस से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म। हम्म।
एक चीज मैं आपको बता दूं, ये मुसलमान के आसे पासे भी कहीं नहीं खड़े हुए बिल्कुल भी ये लोग। देखें, हम तो ऐसा हिंदुस्तान चाहते हैं।
हम्म।
मैं Ovaisi इन बंधुओं को मैं इस शेर के माध्यम से कहना चाहूंगा, मिटा दें वो स्याही जो दिलों पर छा गई है, मिटा दें वो स्याही जो दिलों पर छा गई है, दूर कर लें नफरतों को, दिल से दिल को हम मिला लें, हमारा मन हमारी मस्जिद तुम सजा दो, तुम्हारा मंदिर हम सजा लें।
हम्म। हम्म।
ऐसा हिंदुस्तान चाहते हैं हम।
बिल्कुल यही है कि एकता होनी चाहिए और ये दोनों भाई मिलकर जिस तरीके की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं उससे साफ झलकता है कि देश के अंदर जो एकता है, युवा हैं, उन्हें तोड़ने की यहां पर कोशिश की जा रही है।
एक एक चीज और कहना चाहूंगा मैं एक शेर के माध्यम से, मैं किस Ovaisi बंधुओं को बता देना चाहता हूं, यहाँ का मुसलमान कैसा मुसलमान है।
बिल्कुल हाँ। हम्म।
मैं किस मिट्टी का हूं यारो, मेरी पहचान लिख देना, कफन के एक एक कोने पे हिंदुस्तान लिख देना, मेरे माथे पे धर्मों के टिकट चस्पा ना कर, मेरे नाम के आगे फकत इंसान लिख देना। हिंदुस्तान जिंदाबाद। हिंदुस्तान को मिटाने वाले लोग ये कहाँ हैं? ये ये चंद मुट्ठी वाले चंद मुट्ठी वाले लोग हैं और ये ऐसी ताकतों से मिले हुए हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं, मुसलमानों को बदनाम करना चाहते हैं।
बिल्कुल, और ये तो पाकिस्तान जाने की बात करता है और तमाम चीजें जो है यहां से ले जाने की भी बात करता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अरशद साहब, या अगर ये भाषा का उपयोग किया जा रहा है युवाओं के लिहाज से, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भाषा कठोर रूप से निंदनीय है। ये भाषा कहीं से कहीं तक भी ना संवैधानिक है और ना ही ये युवाओं को पसंद आने वाली है, क्योंकि ये जो मुल्क है वो Hindu Muslim की एकता का प्रतीक है।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
पूरे वर्ल्ड में जो इसकी पहचान है वो यहाँ के अलग अलग धर्मों से जो यहाँ का सामंजस्य बनता है उससे पहचान है हमारे हिंदुस्तान की।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम भी देखिए बताएं कि हम भी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बिजनेस करते हैं, अगर हम इन चीज़ों को इतना ध्यान दें तो हम काम नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये मुल्क मिलके बना है और ये एकता का प्रतीक है। इसको मिटाने के लिए बहुत सारे लोग हैं, Ovaisi Ovaisi बंधु और बहुत सारे नए लोग पैदा हो रहे हैं। और इसकी वजह यह भी है कि उन लोगों को हिट हुआ जा रहा है, मतलब वो हिट हो रहे हैं इस तरीके के काम करके उनको एक फॉलोइंग मिल रही है।
हम्म। हम्म, इसका क्या कारण है? आपको क्यों लगता है, क्या लगता है कि जो आ, Muslim परस्ती को लेकर या Muslim लोगों को लेकर जो एक तरीके की बयानबाजी इसकी तरफ से की जाती है, क्या युवा जो है वो पसंद करने लगे हैं, ऐसा लगता है आपको?
ये Politics को, ये सिर्फ अपनी Politics को चमकाने वाली बात है।
हम्म। हम्म।
यहाँ का Muslim इतना बेवकूफ़ नहीं है।
हम्म।
ये अब तक की मिसाल है कि अगर Muslim इतना बेवकूफ़ होता और भड़काऊ भाषण पर जाने पर वोट दिया करता तो यहाँ पर कोई बड़ी Muslim पार्टी होती, Congress, BJP, सपा, बसपा इस तरीके से ना होती।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये नई नई पार्टी आई है, डॉक्टर मसूद बनाते हैं बनाते हैं, ये अब तक बहुत सारी सीटें जीत चुकी होती।
हम्म। हम्म।
मुसलमान बेवकूफ़ नहीं है।
हम्म।
यहाँ पर अगर मुसलमान को कामयाबी लेनी है, कुछ पाना है, तो उसे एक सेक्युलर Hindu को ही सपोर्ट करना है।
हम्म। हम्म।
Hindu और Muslim अलग अलग नहीं है, एक सोच है।
जो सोच हमको अलग करती है।
हम्म हम्म हम्म
सेक्युलर जो है उसके पीछे अगर Muslim चलेगा, बहुत सारे लोग हैं जो सेक्युलर हैं, अगर उनके पीछे हम चलेंगे हमें कामयाबी मिलेगी, Ovaisi के साथ चल के हमें कामयाबी नहीं मिलने वाली, और हम इतने बेवकूफ़ भी नहीं है।
हम्म
ऐसे तो मैं अगर अपना बिजनेस Hindu के साथ ना करूं, सिर्फ Muslim के साथ करूं, तो मैं बिजनेस नहीं कर पाऊंगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
तो वही हम अपनी पूरी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं।
हम्म बिल्कुल।
मैं हूँ, मेरे और साथी यहाँ बैठे हैं, मैं नहीं समझता कि अगर हम इस तरीके से हमारी सोच हो जाए, हमारा बिजनेस भी ठप हो जाएगा, हमारे काम भी ठप हो जाएंगे, हम भी ठप हो जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि जो Isalam है वो नफरत नहीं सिखाता, उसने ये बताया है कि आपस में प्यार करो।
हम्म बिल्कुल, ये महत्वपूर्ण बात है। Isalam के अंदर नफरत फैलाने की बात नहीं है, और जिस तरीके से दोनों भाई मिलकर जिस भाषा का उपयोग करके युवाओं को भड़काने की बात कर रहे हैं, सवाल उस पर भी है।
मैं आपको एक छोटी सी एक छोटी सी दलील देकर एक देना चाहूंगा, अपनी छोटी सी दलील।
जी हाँ
Isalam ये कहता है हम पर खाना तब तक हलाल नहीं है जब तक कि हम पड़ोसी हमारा भूखा है।
हम्म बिल्कुल।
अगर हमारा पड़ोसी भूखा है तो हम पर खाना हराम है।
हम्म हम्म
पड़ोसी को Hindu या मुसलमान या सिख नहीं बताया गया, सिर्फ ये बताया गया पड़ोसी भूखा नहीं रहना चाहिए।
हम्म हम्म
तो फिर कौन Ovaisi है, कौन डिक्लेयर कर सकता है कि भाई पड़ोसी Hindu है या Muslim? ये नहीं बताया गया, सिर्फ बताया गया है इंसानियत।
हम्म बिल्कुल, इंसानियत बताई गई है, एकता बताई गई है, लेकिन लगातार ये जो भाषा का उपयोग कर रहे हैं वो सिर्फ तोड़ने की भाषा है।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं है, निंदनीय है, निंदनीय है।
और जो देश का युवा है वो किसी भी धर्म संप्रदाय से हो, Muslim समुदाय से हो, वो बिल्कुल भी इसकी भाषा के प्रयोग से अपना जो रास्ता है उससे नहीं भटकने वाला है। लेकिन मेरा यहां पर सवाल एक और है, उस पर मैं जाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक और वीडियो दिखाते हैं किस तरीके से ये तमाम धर्मों को लेकर किस तरीके की भाषा का प्रयोग करता है, वो सुनिए।
जमात को मजबूत करो, आपके इख्तिलाफ से जमात को नुकसान होगा तो जमात को नहीं बल्कि ये रात नुकसान मुसलमानों को होगा। जमात कमजोर होगी तो बुत परस्त मजबूत हो जाएंगे, वो ताकतवर हो जाएंगे।
कैसे होती है एक जो धर्म संप्रदाय है, जो अपनी जमात है, वो कैसे ताकतवर बनती है? क्या दूसरी जमात को गाली देकर, दूसरे के धर्म के बारे में अनाप शनाप बोलकर? सवाल यह है कि जो भाषाएं प्रयोग की जा रही है दूसरे धर्म संप्रदाय के लिए, उसके लिए इस पर कैसी कार्रवाई होनी चाहिए? मैं आपसे ही जानना चाहूंगा यहां पर फिरोज खान साहब कि ये जो सवाल या जिस तरीके की भाषा इस्तेमाल की जा रही है दूसरे धर्म संप्रदाय को लेकर, कहा जा रहा है कि अपनी जमात को मजबूत कीजिए, अपनी जमात मजबूत कैसे होती है?
मैं कहना चाहूंगा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला पूरे आलम का मालिक है, ना कि मुसलमानों का।
हम्म हम्म हम्म
और हमारे नबी जो है रहमतुल आलमीन, वो पूरी कायनात के, के लिए रहमत बन के आए।
हम्म हम्म
तो ये जो जमात की बात कर रहे हैं Ovaisi साहब, इनको बिल्कुल भी इस तरीके की बातें नहीं, बल्कि इनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा लगे और इनके खिलाफ जो सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए Ovaisi जैसे लोगों पे, जो कि फिर कोई Ovaisi, फिर इनके जो या Ovaisi ने जो रास्ता चुना है ना, असल में एक सबसे बड़ी चीज़ ये भी रही है कि जो और लोग बोल चुके हैं, जैसे तोगड़िया साहब बोले हैं या आपके योगी आदित्यनाथ जी बोले हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म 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 हम्म
अगर उनके खिलाफ कार्रवाई होती देशद्रोही की तो Ovaisi की कोई औकात नहीं थी।
नहीं, हम नहीं, Ovaisi बंधु जो हैं वो जिस तरीके से शुरुआत कर रहे हैं या जो भाषा उनकी तरफ से बोली जा रही है या वो कोई भी व्यक्ति है देश के अंदर जो इस तरीके की भाषा का प्रयोग कर रहा है, उसके खिलाफ जरूर ये का, इस तरीके का कार्यक्रम सुदर्शन न्यूज की तरफ से चलाया जाएगा। और हमने हर उस शख्स को संदर्भ में लेकर कार्यक्रम चला रहे हैं। इससे पहले भी हमने Ovaisi बंधुओं के लिए कार्यक्रम चलाया था, चाहे वो कोई भी शख्स हो, अगर देश की एकता और अखंडता के खिलाफ कोई बयान इस तरीके का आएगा तो उसके खिलाफ मुहिम यहां पर जरूर चलाई जाएगी।
देखें ये आप
मैं आपके पास आना चाहता हूं निषाद त्यागी साहब, अगर ये जो बात कही गई है कि जमात को मजबूत कीजिए, एक युवा जो है वो काफी लिबरल हुआ है, जो एक डेवलपमेंट की बात की जाती है, सोच की बात की जाती है, अगर युवाओं के मन में इस तरीके का जहर भरा जाएगा, उन्हें रास्ता दिखाने के बजाय इस तरीके से भड़काया जाएगा, क्या उनकी मानसिकता पर फर्क नहीं पड़ता है?
देखें।
बिल्कुल पड़ता है, फर्क तो पड़ता है, कुछ लोगों की कुछ परसेंटेज उस पर कह सकते हैं हम।
हम्म हम्म
ये बात एक्चुअली यहाँ से आ रही है कि हम निखर जाएं, ऊपर आएं, फिर आगे की राजनीति बाद में करेंगे, पहले इसकी राजनीति।
हम्म हम्म हम्म
देखो हिंदुस्तान को तोड़ने के लिए मुसलमानों कहते अलग मुल्क बना दें या इनको बाहर निकाल दें या हम खुद बाहर निकल जाएं।
हम्म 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 हम्म
देखिए अगर बाहर निकलना होता या जाना होता तो जब पाकिस्तान बन रहा था तब मुसलमान के पास अपॉर्चुनिटी थी, वो वोट कर सकता था और हंड्रेड फीस से जा सकता था, वो पाकिस्तान बन जाता, पूरा मुल्क बन रहा था उस वक्त।
हम्म हम्म हम्म
तो वो तब नहीं गया, तब उसे हिंदुस्तान रहना था, तो अब कहां से जाएगा? अब क्यों चला जाएगा हिंदुस्तान से बाहर, या क्यों उसको ले जाया जाए, क्यों उसको तोड़ा जाए?
हम्म हम्म ये सवाल तो इनसे पूछा जाना चाहिए ना।
ये बिल्कुल पूछा जाना चाहिए। और मैं पूछ भी रहा हूं कि क्यों जाए, किस बात पे वो जाना चाहते हैं और कहाँ ये आप जामा मस्जिद ले जाएंगे या आप यहाँ से कुतुब मीनार ले जाएंगे, ताजमहल ले जाएंगे, ये सब क्यों लेके जाएंगे?
और ये क्या, हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
और मुसलमान अगर आप देखें तो मुसलमान जब यहाँ पर आया, जब बाबर, हुमायूं और जब उनकी हुकूमतें यहाँ पे हुई तो वहाँ वो मुसलमान इसलिए यहाँ का Hindu, मैं भी Hindu हूँ, मेरा जो गोत्र है वो गौतम है, और मैं मुसलमान अगर बना तो इसलिए बना कि मुसलमान में मुझे कोई अच्छाई दिखाई दी, इंसाफ दिखाई दिया, या इसलिए बना कि वो कत्लेआम नहीं चाहता था।
हम्म हम्म
देखो जीतने के लिए तब राजा थे, युद्ध होता था, वो हो, उसको कोई नहीं रोक सकता, हो नहीं हो वो दूसरी बात है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि हमने अब इस्लाम को इतना बदनाम कर दिया कि अगर नाम लेते हैं तो दूसरा समझता है कि ये मुसलमान है तो ये तो कोई कातिल भी, कभी भी कातिल बन सकता है।
और इस जैसे शख्स हैं वो जो इस जैसे इन, इन जैसे शख्स की वजह से ही शायद इस तरीके के जो है परिस्थितियां बन रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल हमारी हम बिल्कुल बन जाएगी, बन भी रही है और बन भी जाएगी।
हम्म हम्म
आप ये देखिए, हिंदुस्तान में देख लिए, बाहर किसी भी मुल्क में देख लिए, जो इस्लाम की छवि है वो उससे हटके जो हमारे नबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बनाई है उसे तो हमने छोड़ दिया और एक अपनी नई तरतीब बना दी और उसके ऊपर चलने की बात करते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल। ये
और उस कभी जिहाद का नाम दे देते हैं।
हाँ।
कहाँ पे है इस तरह का जिहाद, कहाँ पे लिखा हुआ है कि आप लोगों को कत्ल कर दो, उनके खिलाफ लड़ो। एक बात ये भी आ रही है इस बात से कि एक बदले की राजनीति भी हो गई है कि आप बदले की राजनीति में चल गए, उसने ये कहा तो मैं भी कहूँगा, उसने वो इस तरह की बातें कर रहा है तो हम में भी तो कोई बात इस तरह की करे, और इसको सपोर्ट भी कर देते हैं लोग कि अरे क्या हुआ, इन ओवैसी साहब ने कहा, फला ने भी ये कहा था।
हम्म। तो हम भी करें, हम में से भी कोई करे। हम्म। हम्म।
तो एक बदले की भी मैं आपको कहूँगा एक बदले की राजनीति भी हो गई है कि वो कह रहे हैं हम भी कह रहे हैं, और बिल्कुल अपनी मंशा साधनी है और तो कुछ है ही नहीं है इसमें।
राजनीति ज़्यादा है, सिर्फ़ अपनी राजनीतिक जो मंशा है वो साधनी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है ठीक है। वकार सिद्दीकी साहब, आपको क्या लगता है ये जो अपनी जमात को मज़बूत करने की बात की जा रही है, क्या ऐसे जमात मज़बूत हो सकती है युवाओं को भड़काकर?
नहीं देखिए, मैं कहना चाहूँगा यहाँ का हिंदुस्तान का युवा इतना पागल नहीं है, वो बहुत समझदार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हर एक युवा मुसलमान है, जो इसकी बात मुसलमानों की की जा रही है, इसमें मुसलमानों का खास नाम देकर किया जा रहा है।
हम्म।
तो मुसलमान को इतना इल्म है, वो इतना जानता है कि उसका अच्छा किसमें है और उसकी बुराई किसमें है।
हम्म।
तो इस तरीके से कोई भी ओवैसी हो या और कोई भी हो, देखिए मैं उसके खिलाफ नहीं कहता या उसके हमदर्दी में भी नहीं कहूँगा, क्योंकि ओवैसी जो कह रहा है उससे मैं उसकी मैं कड़ी मजम्मत करता हूँ, वो सही नहीं है बिल्कुल भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यहाँ का युवा इतना पागल नहीं कि वो उसकी बात पे चला जाएगा। हाँ, फ़र्क ज़रूर पड़ता है हर एक युवा पे जो देखेगा उसमें दस परसेंट तो फ़र्क पड़ेगा इन बातों से।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा ये बंद होना चाहिए, ज़रूर बंद होना चाहिए इस बात से।
ठीक। इसरार साहब, अगर देखा जाए जो बातें इसमें कही गई हैं, जिन बातों को लेकर कई बार अधिकतर लोग, मैं ये कहूँगा ये तमाम जो हमारे दर्शक हैं उनकी तरफ से भी जो हमें प्रतिक्रियाएं मिलती हैं या जो भाषा इसकी तरफ से प्रयोग की जा रही है उसका कोई एग्जाम्पल भी नहीं कहा जा सकता कि इस तरीके की भाषा को आमतौर पर भी किस तरीके से कहा जा सकता है। कत्ले आम की बात की जाती है, युवाओं की अगर हम बात करें तो युवाओं को एक रास्ता दिखाने के लिए कहा जाता है कि कोई पथ प्रदर्शक होना चाहिए, युवाओं को रास्ता दिखाना चाहिए जिससे कि वो प्रगति करें। अगर ये भाषा प्रयोग की जाएगी तो कहीं ना कहीं युवाओं को बरगलाकर, भड़काकर एक तरफ ये जमात को मजबूत करने की बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये अपनी ही जमात को, अपने ही धर्म संप्रदाय को, अपने ही पंथ को नुकसान नहीं पहुँचा रहे।
बिल्कुल पहुँचा रहे हैं, क्यों नहीं पहुँचा रहे?
हम्म।
इस बात से जो जमात कह दिया है, ये जमात को बनाना है, ये देखिए ये भी बदले की भावना है।
हम्म। हम्म।
आप देखिए कि दूसरी जमात कुछ इस तरह की हमारे यहाँ सक्रिय है, वो कर रही है, वो कह रहे हैं कि एकजुटता के लिए कुछ नाम दिए गए, मैं नहीं लेना चाहता, लेकिन एकजुटता के लिए कहते हैं कि हम राष्ट्र के हित में इस तरह की जमात लेके चल रहे हैं, और राष्ट्र के हित में चलते हैं, कई बार वो दंगा भी कर जाते हैं, लेकिन कोई रोक टोक नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और कई बार होती है तो वो इतना स्लो प्रोसेस है, इतना स्लो हो जाता है कि आ, सामने वाला समझता है कि मैं भी करूंगा, जैसे ये छूट रहे हैं मैं भी छूट जाऊंगा, जैसे आगे जा रहे हैं मैं भी आगे निकल जाऊंगा, जैसे इन्होंने फायदा उठाया मैं भी फायदा उठाऊंगा, इनकी सीटें निकली मेरी भी सीटें निकलेंगी।
हम्म। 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 हम्म।
और ये लोग उसी तरह से इनका जो मैनेजमेंट है वो उसी तरह से टारगेट करते हैं जिस उसी एरिया में उसी तरह की उसमें ये लोग कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाते हैं, वहीं पे इलेक्शन लड़ते हैं, ताकि इनको अगर इन्होंने इतनी अच्छी बातें कर दी तो पूरी सभी सीटों पे इलेक्शन लड़ ले, सभी पे नहीं लड़ेंगे।
हम्म। अब तो पश्चिम बंगाल में भी चुनाव लड़ने की बात इसकी तरफ से की जा रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल में भी हम जाकर चुनाव लड़ेंगे।
हाँ, पश्चिम बंगाल में लड़ेंगे, लेकिन उन जगहों पे ही लड़ेंगे जहां पे इनका असर ज्यादा दिखाई देगा कि वह हमें यहाँ पे फायदा मिलेगा।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। और सिर्फ इतना ही नहीं है, आपको एक और वीडियो दिखाते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से युवाओं को और ज्यादा भड़काकर और उनकी जो मानसिकता है उसे बदलने की कैसे कैसे ये कोशिश करता है, वो देखिए।
माफ करना नौजवानों, माफ करना नौजवानों, मैं माफी चाहते हुए कहूंगा आपसे, मेहमान के सामने कह रहा हूं, हमारा मिजाज तो ये हो गया, पत्थर आया तो अकबर भाई कहां है पत्थर आया, आ जाओ, मार रहे भाई आ जाओ, गड़बड़ हो रही आ जाओ। अरे बाबा मैं तो आऊंगा, मेरे आने से पहले जरा तुम तो हिसाब किताब कर लो बराबर। नहीं बोलते क्या बोलते, हाँ भाई आप आओ करेंगे, अब मैं आके कराना कर देना, उसके बाद में बचाना मेरा काम है।
अरशद साहब, आप कर दो और बचा मैं लूंगा, क्या कह रहा है
ये? सिर्फ एक भड़काने वाली बात है और असल में इन लोगों का ये मानना है कि हम इस तरीके की बातें करेंगे तो युवा हमारे पीछे आएगा। और इसके पीछे रियलिटी ये है, देखिए एक मैं छोटी सी मिसाल दूंगा, अगर किसी घर में किसी इंसान के दो औलादें हैं और बड़ी औलाद उसको गलत कह रही है और वो उसकी मजम्मत ना करे, एक मिसाल कायम ना करे, उसको सज़ा देकर, तो उसकी सेकंड जो औलाद होगी वो भी उसको गलत कहेगी। तो इन लोगों के सामने ये मिसाल अब तक हिंदुस्तान में पैदा हुई ही नहीं है कि किसी धर्म विशेष के खिलाफ बोले और उसको सज़ा दी जाए। या ये प्रावधान नहीं है या ये कानून की लचर व्यवस्था है। मैं इस पर बहुत ज़्यादा डिबेट नहीं करना चाहूँगा क्योंकि अभी हमें जो मेन मुद्दा है हमारा वो ये है कि भड़काऊ भाषण ना दिए जाएं। इनकी मैं कड़े अल्फाजों में मजम्मत करूंगा, निंदनीय है। लेकिन इस तरीके की जो भी बातें करते हैं, इससे पहले जिन लोगों ने की हैं वो नाम लेना सही नहीं है क्योंकि वो टॉपिक ही नहीं है अभी। लेकिन उनको कोई ना तो सजा दी गई और उन्होंने इससे ज़्यादा भी बोला। मिसाल ये तो कायम की गई कि उन लोगों को सुरक्षा दी गई। आप भी जानते हैं एक बहुचर्चित कांड हुआ था अभी मुजफ्फरनगर में, दंगे हुए थे, जेड श्रेणी की सुरक्षा दी गई, किनको दी गई आपको ही मालूम है। क्यों? क्योंकि उन्होंने भड़काऊ बातें बोली, भड़काऊ भाषण दिए, पुरस्कार दिए गए उन्हें। जब इस तरीके की मिसाल कायम होंगी तो कल को एक नया युवा क्या सोचेगा, मैं भी कुछ इस तरीके का बोलूंगा तो हो सकता है मेरे भी भाग खुल जाए। कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि पाकिस्तान चले जाएं, इस तरीके की भाषणबाजी करते हैं,
अपना उल्लू सीधा किया जा रहा है,
तो उन्हें मिनिस्ट्री क्यों दी गई? अब इस तरीके की मिसाल होनी चाहिए कि मिनिस्ट्री हो और छीन ली जाए।
तब इन लोगों के लिए मिसाल बनेगी और इनको जेल में डाल दिया जाए, बाद में मुकदमे चलें।
हम्म।
इस तरीके की जो भी भाषा का प्रयोग करे उस पर पहले सिस्टम एक्शन ले, उसके बाद होना चाहिए कि इन पर केस चलेगा।
हम्म। हम्म। पहले एक्शन होना चाहिए। हम्म। बिल्कुल, और यही मांग हम बार बार भी कर रहे हैं।
यहाँ क्या है, केस चलता है, केस से कोई नहीं घबराता।
बिल्कुल। हाँ।
ये माना जाता है हिंदुस्तान है, केस तो 20 साल तक चलेगा। अब वो कैसे कह रहा है कि आप कराओ और मुझे बता देना, ऐसा बोल सकता है वरना कोई किसी को?
हाँ। हम्म। बिल्कुल इन्हें लग
आप कहते हैं सऊदी अरब का यहाँ लागू हो जाए, सऊदी अरब में कर, चोरी करने तक पे हाथ काट लिए जाते हैं, और यहाँ कहा जा रहा है कि आप मार के आ जाओ और मुझे बता देना।
हम्म।
बात यही है कि सिस्टम की लचर व्यवस्था ऐसे लोगों को पैदा कर रही है। ऐसे लोग तो, ऐसे लोगों को तो हक ही नहीं है खैर कोई बोलने का, लेकिन इनके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है, इनका डर खत्म हो चुका है और डर सिस्टम से होता है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं अगर सऊदी अरब जाता हूं तो मैं चोरी नहीं करता, वहां सोने की दुकान खुली रहती है, लोग नमाज के लिए चले जाते हैं, यहाँ नमाज के लिए जाते नहीं है, पहली चीज जाते हैं तो चार ताले लगा कर जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि चोरी हो जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सिस्टम बनाता है अच्छे बुरे एक ही इंसान।
हम्म। हम्म।
जब यहाँ मैं आता हूँ तो मैं बड़े ढंग से बात करता हूँ, मैं बाहर निकलने के बाद किसी को गाली देने लगूँ तो ये सिस्टम की कमी है।
हम्म। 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 बिल्कुल ठीक है। इरफान खान साहब।
ये सर मैं ये एक हमारा सवाल है कि ये जो क्लिप आप दिखा रहे हैं ये दो साल दो साल हो गए इस क्लिप को आए हुए, आप चैनल वालों को आज क्यों आपकी नींदें खुली?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म ठीक है।
सीधी सी बात है।
हमारी तो नींद खुल गई, हमने तो इन तमाम चीजों को फिर भी दिखाया है।
हाँ हाँ
अब तक एक भी मीडिया चैनल ऐसा नहीं है जिसने इस मुहिम को या इस तरीके की वीडियो को दिखाया हो।
बिल्कुल
और Ovaisi के नंगे नाच को लेकर हमने पहले भी मुहिम चलवाई है, हमने इसको पहले भी जेल करवाई है, लेकिन उसके बावजूद ये जमानत लेकर दस हजार के मुचलके पर जेल से बाहर आ चुका है। और इसीलिए हम एक बार फिर से यह मुहिम चला रहे हैं, लगातार अपने दर्शकों को कह रहे हैं कि आप खुद फोन कीजिए, तो चुनाव अधिकारी को फोन कीजिए, चुनाव आयोग को फोन कीजिए, एमआईएम की जो मान्यता है उसे रद्द करवाइए, इन दोनों भाइयों को जेल के अंदर पहुंचवाइए। लगातार हमारी तरफ से नंबर जारी किए जा रहे हैं, लगातार जो लाखों की संख्या में जो लोग हैं हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तमाम मीडिया इंडस्ट्री के अंदर इकलौता सुदर्शन न्यूज ही ऐसा चैनल है जो इस मुहिम को आगे बढ़ा रहा है। हमने तो अगर दो साल से पहले भी ये मुहिम चलाई थी और एक बार फिर से चला रहे हैं। हमने तो अगर नींद हमारी खुली नहीं है, हम लोगों की नींद खोलने का काम कर रहे हैं।
राइट
इरफान खान साहब, एक अब मेरा सवाल आपसे यह है कि अगर यह कहा जा रहा है कि आप अपने धर्म संप्रदाय को मजबूत करिए और आप कुछ भी कर कर आ जाइए और उसके बाद मुझे बता दीजिए, खुलेआम पर क्या मैसेज देने की कोशिश की जा रही है और युवाओं के जहन में क्या बैठेगा इससे?
जी। हमारा राइट सर सर Isalam धर्म जो है इतना कमज़ोर नहीं है जो किसी एक व्यक्ति या एक एक इसकी वजह से टूट सकता है, या अकबर अकबर साहब हो या ये असदुद्दीन Ovaisi हो, दो भाइयों के बल पे Hindu मुसलमान कायम नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुसलमान की अपनी सोच है, अपनी समझ है, एक इंसानियत का प्रतीक है मुसलमान, जो इसकी मिसाल आज से नहीं चौदह सौ पंद्रह सौ ईस्वी से कायम है और जब तक दुनिया रहेगी तब तक कायम रहेगी।
हम्म। हम्म।
मुसलमान एक ऐसे ही है।
हम्म।
तो मुसलमान को एक शख्स या एक जमात की इतनी औकात नहीं है तोड़ दे।
हम्म।
मुसलमान मिल्लत इस्लाम है और क़यामत तक कायम रहेगा।
हम्म।
ठीक है जी, ये हमारा संदेश है सारे मुसलमानों से कि इनके बहकावे पर ना आए और सीधी सीधी जो अब मुसलमान का कर्तव्य है उनको निभाए।
हम्म।
लोग मुसलमान का जो कर्तव्य उसे भूल गए हैं, बहकावे में आ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आज आई इंडियन मुजाहिदीन जैसा संगठन कायम हो गया या ये कायम हो गया, सब क्यों कायम हुआ है?
हम्म। हम्म।
कुछ यहाँ तत्व ऐसे हैं जिनके उग्र प्रदर्शन की वजह से उन्होंने ऐसी संगठन कायम कर लिया, उनको भी ख़त्म करो, उनको दोनों को ख़त्म किया जाए।
हम्म। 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 ठीक।
हिंदुस्तान का जो आपसी ये तालमेल है, एक सच्चाई और ईमानदारी का, उसको कायम रखें। मेरा यही लोगों से अपील है और सबों से।
हम्म। ठीक। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। वकार सिद्दीकी साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस?
देखिए, मैं कहना चाहूँगा कि मुसलमान को जो जमात कर, मजबूत करने की बात है, मुसलमान
हम्म। नहीं, ये इसका ये कहना कि आप कुछ भी कर कर आ जाओ, युवाओं को सीधा सीधा मैसेज दिया जा रहा है, अपने आप को पोलाइट भी दिखाने की कोशिश कर रहा है, आप कुछ भी कर कर आ जाओ और उसके बाद मुझे बता देना।
जी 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 नहीं नहीं, ये कहीं से भी सही नहीं लगता, क्योंकि मुसलमान
नहीं, क्या कर, नहीं करवाना क्या चाह रहा है, सीधा सीधा पता चल रहा है किस तरीके का मैसेज देने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल गलत मैसेज दिया जा रहा है, लेकिन मुसलमान इतना कम दिमाग नहीं है कि वो इस तरीके से करेगा।
हम्म।
उसको सोचना चाहिए, समझना चाहिए, इस तरीके की बातों से बचना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जो जमात मजबूत करने की बात की जा रही है, मुसलमान को अपना सबसे पहले अगर वो अपनी जमात मजबूत करेगा तो वो इन कामों में लग ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
अगर मुस-, सच्चा मुसलमान होगा जो अपनी जमात मजबूत करने के लिए पीछे करेगा, ये दावे कर रहे हैं कि जमात मजबूत करो, जमात मजबूत करो, जमात मजबूत वो होगी जो अपने मुसलमान अपने सच्चे धर्म पे चलेगा, तो वो इन बातों में आ ही नहीं सकता।
हम्म। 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 हम्म।
Ovaisi हो, कोई हो, चाहे वो आईएसआई जैसे तरीके से चल रहे हैं, ये कोई भी हो, उनकी बातों में आ ही नहीं सकता अगर वो अपने पक्की जमात के रूप में चलेगा तो।
बिल्कुल, और जमात मजबूत करने के बजाय अगर ये देश मजबूत बात को करने की अगर बात करता तो शायद ज्यादा युवा इससे प्रभावित होते और इसके साथ जुड़ते।
ज़्यादा बिल्कुल बेशक
लेकिन अगर अपनी जमात की बात की जा रही है तो इस देश के युवा, चाहे वो किसी भी वर्ग से हो, वो इतने कमजोर नहीं है कि इसकी इन बातों से बरगलाने के बाद इसके पीछे चल पड़े।
नहीं।
आपको एक और, एक और वीडियो दिखाते हैं, आऊंगा मैं आपके पास, एक और आपको वीडियो दिखाते हैं किस तरीके से इसका कहना है कि Muslim समुदाय के अंदर जो गुस्सा है वो इसकी वजह से शांत है।
एक बात इस पे मैं कह रहा हूँ।
एक वीडियो देखिए।
हिंदुस्तान, तो याद रख ले, इन मुसलमानों के गुस्से को थमाने वाले का नाम अकबरुद्दीन Ovaisi है और इनका गुस्सा मेरी जबान, मेरे खिताब के जरिए तुझ तक पहुंचता है। अगर मैं नहीं रहूंगा तो तू इस गुस्से के सामने ताब नहीं ला सकेगा और तबाही और बर्बादी तेरा मुस्तकबिल बन जाएंगे।
फिरोज खान साहब, ये कहना कि Muslim समुदाय का जो गुस्सा है वो इस शख्स की वजह से कम है या इसने रोक रखा है, ये ठीक है?
बिल्कुल गलत है, Isalam की रूह से भी गलत है, ये फिरौनियत है, ये खुदा तो है नहीं, ये तो अपने आप को नाउज़ बिल्लाह खुदा बन के खुदा बनने की कोशिश कर रहा है।
हम्म हम्म
ये इस तरीके से कहना कि मेरी वजह से शांत है, पूरा ये जो सिस्टम चल रहा है ये अल्लाह ताला से चल रहा है, ना कि ओवैसुद्दीन ओवैसी से चल रहा है, इन बंधुओं से चल रहा है। ये बिल्कुल पूरी तरीके से ईमान से जो है खारिज हो गया। मैं फिर दोबारा से कहूंगा ये काफिर हो चुका है पूरी तरीके से। ये एक इतनी बड़ी बात कह देना कि जैसे कोई मैं अगर फर्ज करो यहाँ से अपने घर जाऊंगा, कोई मुझे फोन करे कहाँ हूँ और कहाँ जा रहे हैं, मैं कहूँ इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मैं साथ मैं यहाँ से निकला हूँ और अल्लाह का हुक्म होगा तो मैं साथ खैरियत के अपने घर पहुंच जाऊंगा। ये तो बिल्कुल पूरी तरीके से बेहूदगी की बात कर रहा है Ovaisi, और ऐसी बात जो Isalam में कहीं से कहीं तक नहीं है।
नहीं, अब तक तो हमने जितनी प्रतिक्रियाएं सुनवाई हैं उसमें ये दूसरे ही धर्मों का अपमान कर रहा है, ये अपने धर्म के ऊपर भी अपने आप को हाँ हाँ
नहीं, ये सुनो मेरी बात सुनिएगा, जो आदमी अपने धर्म को मानता ही नहीं वो दूसरे को क्या मानेगा?
हाँ हाँ
मैं अगर अपने धर्म का पालन करूंगा तो आपके धर्म का भी एहतराम करूंगा।
बिल्कुल, अगर अब मैं अपने धर्म की इज्जत करता हूं तो दूसरे धर्म संप्रदाय की भी इज्जत करूंगा।
बिल्कुल देखें, Isalam में Isalam में साफ है कि दूसरे के धर्म की आलोचना मत करो और अपने को सबसे अच्छा समझो, ये बिल्कुल स्पष्ट है।
हाँ हम्म
तो मैं आपके धर्म को भी बिल्कुल सही बिल्कुल इज्जत करूंगा। जब आपकी भावना है, आपकी आस्था है, आपकी श्रद्धा अपने धर्म में है, तो मुझे आपके धर्म को बुरा कहने का कोई हक, कोई अधिकार नहीं है।
और एक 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 बात कही जाती है, अगर आप दूसरे से जिस तरीके की उम्मीद कर रहे हैं और जिस तरीके की आप व्यवहार दूसरे से चाहते हैं वैसा व्यवहार आपको खुद भी करना पड़ेगा। आप अगर मारकाट की बात कर रहे हैं तो ऐसी कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि अगला आपके साथ इस तरह की बात नहीं करेगा? और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि जो व्यक्ति दूसरे धर्म संप्रदाय की इज्जत नहीं कर सकता उससे क्या यह उम्मीद की जा सकती है वो अपने धर्म संप्रदाय के लिए ईमानदार होगा? क्या यह उम्मीद की जा सकती है?
ये ईमानदार होते तो ऐसी हरकत ही नहीं करते, बेहुदा हरकत।
हरकत ही नहीं करते। बिल्कुल साहब, बिल्कुल
इनके अंदर ईमान नाम की कोई चीज ही नहीं बची है। मैं कई बार इस चीज को रिपीट कर चुका हूं, ईमान नाम की Ovaisi बंधुओं के अंदर कोई चीज नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हाँ हाँ
जरा भी इनमें ईमान का जज्बा होता तो ये खुदा छोड़ी बड़बोली बातें नहीं करते।
हाँ हाँ
ये अपने आप को खुदा कहलवाने की बात कर रहा है कि ऐसा कर दीजिए पूरे हिंदुस्तान का गुस्सा मैं थामे बैठा हूं, मैं चला जाऊंगा तो हिंदुस्तान खत्म हो जाएगा।
हम्म
ये कल मरते हो तो आज मर जाए, हिंदुस्तान पहले से भी था और हमेशा हमेशा रहेगा।
बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
इनके जिंदा रहने या मरने से हिंदुस्तान का और हिंदुस्तान की मुसलमानों को हम पे कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि बल्कि ये ये जिंदा रहने की बजाय अगर खत्म हो जाए तो बेहतर रहेगा।
दरअसल इसके जहन में ये बैठा हुआ है कि Muslim समुदाय को यह दिखाने की कोशिश की जा रही है कि सब कुछ यही है और यही सब कुछ इस देश के Muslim वर्ग के लिए कर रहा है। एक ब्रेक ले रहे हैं, हमारी ये सीरीज लगातार जारी है।
तो Ovaisi बंधु किस तरीके से मिलकर इस देश के युवाओं को भड़काने का काम कर रहे हैं, कैसे उनकी मानसिकता को बरगलाने का काम कर रहे हैं, हमने खास युवाओं को यहां पर आमंत्रित किया है। Ovaisi का नंगा नाच की सीरीज लगातार जारी है और सुदर्शन न्यूज को लाखों की संख्या में इन दोनों भाइयों के अकबरुद्दीन Ovaisi के खिलाफ समर्थन भी मिल रहा है। और लोगों का कहना है कि लगातार अगर Ovaisi बंधु इस तरीके की मुहिम चलाते रहेंगे तो उससे इस देश का मुसलमान, इस देश की जनता, इस देश का युवा बरगलाने वाला नहीं है। लगातार भारी संख्या में लोग खुद चुनाव आयोग में फोन कर रहे हैं और इसकी एमआईएम की मान्यता रद्द करने की बात तक की जा रही है। लेकिन सवाल है कि आखिर अब तक Ovaisi बंधु इस तरीके से खुलेआम कैसे घूम रहे हैं, इस तरीके की भाषा का प्रयोग करके भी इन पर अब तक बैन क्यों नहीं लगाया गया है। इसरार त्यागी साहब, मेरा सवाल अब आपसे है कि अगर ये इस तरीके की भाषा का प्रयोग करता रहा, अगर इसी तरीके से अपने आप को एक नेता के तौर पर प्रोजेक्ट करता रहा, तो लोग क्या मानने लगेंगे? ऐसा हो जाएगा क्या? क्या इतनी जो, जो भाषा का प्रयोग करके जिस तरीके की मानसिकता गढ़ने की कोशिश की जा रही है युवाओं की?
जी। <clears throat> मैं इस पे कहना चाहूँगा कि ये नेता तो नहीं, लेकिन हाँ एक गुंडे वाली ज़रूर बात हुई थी कि भाई जैसे एक पिक्चर में भी दिखाया जाता है इसी तरह का, शायद वहीं से उठा लिया वो क्लिप।
हम्म। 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 हम्म।
तो इन्होंने ये कहा कि आप कुछ भी करके आ जाओ और मेरे पास आ जाओ, यानी कि उस तरह का उकसाना है कि उसको तभी तो पता लगता है कि मालिक तो मेरा ये है, अपने आप को खुद को मालिक बना देना उसके सामने कि भाई मैं मालिक हूँ, तुम जाओ और कुछ भी करके आओ, कहीं भी कुछ भी करो, बाकी मैं देख लूंगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
उस तरह की ये बात यहाँ पे आई। तो मेरे ख्याल
नहीं, अगर ये, ये नहीं, इसका ये कहना कि जो तमाम Muslim वर्ग है, जो Muslim समुदाय है, उसका गुस्सा ना मैंने रोक रखा है।
बिल्कुल हाँ, एक ये बात कि भाई उसका गुस्सा मैंने रोक रखा है, भाई क्या कर दिया और कितने Muslim जानते थे अब तक, अब तक क्यों नहीं आया था ये गुस्सा?
हम्म। हम्म।
तुम तो आए हुए ही अभी साल दो साल से आपकी, मैंने भी देखा आपको महीने दो महीने पहले, मैं भी नहीं जानता था।
हम्म।
तो हैदराबाद में बिल्कुल जानते होंगे, उनका गुस्सा पड़ोसियों का इन्होंने रोक रखा होगा, कहीं पे जाना चाहते होंगे, मारने जाते होंगे किसी को, उन्होंने रोक दिया होगा उन्हें, लेकिन मैं तो जानता तक नहीं था, तो मेरा गुस्सा इन्होंने कैसे रोका?
हम्म। हम्म। नहीं, Muslim समुदाय में गुस्सा नहीं, किस बात का गुस्सा है?
ठीक है, तो Muslim समुदाय में गुस्सा किस बात का? एक तो Muslim समुदाय ये ये ना शांति का प्रतीक, सबसे पहली बात।
हाँ। हम्म। हम्म।
Muslim जो है, आप पहले भी हिस्ट्री भी निकाल लो, कोई भी चीज़ देख लो, उसमें यही आएगा कि इनके ऊपर जुल्म हुए और उसको बर्दाश्त किया गया और मोहब्बत से उसको निपटाया गया, और मोहब्बत की वजह से ही लोग इसमें गए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हम खुद को भी माने तो मोहब्बत की वजह से और इंसाफ की वजह से हम लोग इसमें शायद गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि इस तरह के प्रोग्राम सुन के या इस तरह की इनकी मजलिस सुन के या इस तरह की इनकी ये तकरीर जो कर रहे हैं वो सुन के कोई भी इस धर्म में आना पसंद कर लेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
बिल्कुल नहीं कर सकता।
बिल्कुल, सवाल यही है। और वकार सिद्दीकी साहब, अगर यही कहता है कि मैंने सिर्फ तमाम Muslim वर्ग के लोगों का गुस्सा थाम रखा है, इसमें आईएसआईएस में, तालिबान में क्या फर्क रह गया?
कुछ नहीं फ़र्क रह गया फिर तो इसमें। और Muslim जो वो भी ऐसे ये भी उसी तरीके के मैसेज देना चाह रहे हैं, लेकिन
वो लोग भी तो कत्लेआम मचा रहे हैं, ये भी उसी तरीके का मैसेज दे रहा है।
मैं इस पे बोलना चाहता
हम्म।
दोनों में दोनों तरीके से जो आईएसआईएस है उसमें क्या है, उसमें और इसमें अगर ये भी इसी तरीके से बात करेंगे दोनों एक समान हो गए, और जो आईएसआईएस के खिलाफ हो रहा है वो इसके खिलाफ हो जाएगा फिर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो Muslim गुस्सा गुस्सा किस बात का हमें समझ ही नहीं आता, गुस्सा किस बात का होगा उनके खिलाफ, किसी के भी खिलाफ जो गुस्से की बात कर रहे हैं, हमें तो नहीं लगता कि हमारे अंदर किसी चीज़ का गुस्सा है। अगर हाँ हमें लगता है कि कोई हमारे दिल में बात है और हमें किसी चीज़ का गुस्सा है तो उसका इजहार हम खुद करेंगे, ना कि उसके द्वारा कराएंगे किसी को। उसका इजहार तो हम खुद कर सकते हैं, जो हमें गुस्सा दिख रहा है, किसी के खिलाफ दिख रहा है, अगर होगा भी तो, अगर हमें दिखता है कि हमारे साथ गलत हो रहा है तो उसका जवाब हम ही दे सकते हैं, ना कि Ovaisi साहब दे सकते हैं।
हम्म। अगर होगा भी तो। हम्म।
क्योंकि Ovaisi साहब हैदराबाद में हैं और हम पूरे हिंदुस्तान में Muslim रहते हैं, ये नहीं 125 करोड़ हिंदुस्तान की आबादी है, तो उसमें बहुत कोई नहीं जानता,
हम्म। हम्म। और इसे हैदराबाद के अलावा कोई नहीं जानता, और ये पूरे देश के
नहीं, कोई नहीं जानता।
बेशक प्रतिनिधि हमारे आइडियल तो कोई और हैं बेशक।
मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करने की बात करता है। ठीक। हमारे आइडियल एपीजे अब्दुल कलाम हो सकते हैं, और ऐसी शख्सियतें जो इसने Muslim समुदाय को एक रहनु, एक इस तरीके से प्रतिनिधित्व दिया है, जिसने सीना चौड़ा
बिल्कुल।
देश को भी
किया है Muslim समुदाय का। इरफान खान साहब।
यस सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ जो Muslim समुदाय को एक इसमें बांटा जा रहा है, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो उन्होंने इसके प्रतीक थे कि वो रहमतुल लिल आलमीन बन के भेजे गए थे दुनिया में।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो सभी के लिए थे, सभी धर्मों के लिए थे, सभी कास्ट के लिए थे, सभी इसके लिए थे, सिख के लिए, ईसाई के लिए, Hindu के लिए, Muslim के लिए, सब के लिए रहमतुल लिल आलमीन बन के आए थे, न कि एक शख्स के लिए और एक कौम के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए हम लोग उसके मानने वाले हैं, सारे जितने मुसलमान हैं सब उनको उनको ये करते हैं,
हम्म। हम्म।
फॉलो करते हैं।
फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से आज उन ये अकबरुद्दीन Ovaisi हो गए या असदुद्दीन Ovaisi हो गए, इनकी वजह से इत्तेहाद टूटता है ना कि बनता है।
हम्म। हम्म।
अगर उन्होंने एक कौम को बद, एक तरह से बदनाम किया है, ना कि उन्होंने जोड़ने की
हम्म। हम्म।
बिल्कुल
ये किया है, एक तोड़ने का संगठन कायम किया है, जो अपनी उनकी राजनीतिक बेनिफिट है वो लेना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
एक कौम को एक इसको बदनाम करके कि हम जी अकेले हैं, तुम ऐसी जगह से वो चुनाव भी ये करते हैं जहाँ से मुझे Muslim वोट मिले, और जिसकी वजह से उन्हें फ़ायदा मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
लोग भी, कुछ लोग हैं जो उनके बहलावे फुसलावे में आ जाते हैं, जिसकी वजह से आज वो कामयाब हैं।
हम्म। हम्म।
और हमारे देश की जो राजनीतिक है वो इतनी ये हो गई, भ्रष्ट हो गई है, जो हर कौम अपने अपने पोल को ही पोलिंग इसको ही ये करा, फॉलो करा कि हमारा जी कास्ट वाइज हो गया कि ये जाट से हमें वोट आएंगे तो ये हमें इससे आएंगे, कास्ट वाइज हो गया है, जिसकी वजह से ऐसे लोगों के का बार बार ये होगा, जन्म होता रहेगा और हो, हो रहा है।
हम्म। हम्म।
इसको अगर हमारी कानून व्यवस्था सही सुधार किया जाए, रोका जाए इसको, हमारा कानून सख्त बने इसके ऊपर, तो ऐसे ना ये बनेंगे, ना आदित्यनाथ हो गया, ना आपको गिरिराज सिंह हो गया जो कहता है कि जो BJP को वोट नहीं देगा वो भाई पाकिस्तान जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसे लोगों के साथ ये होना चाहिए कानून, जे इनकी जगह जेल है, ना कि इनकी जगह ये है मंत्रालय है।
हम्म। हम्म। ठीक।
ऐसे ऐसे लोगों को जेल भेजना चाहिए और सख्त से सख्त ऐसी सजा होनी चाहिए जो फिर ये दोबारा राजनीति में आए नहीं।
हम्म।
और पब्लिक को भी ये समझना चाहिए, Hindu हो या Muslim हो, उनको ये समझना चाहिए कि भाई साहब मैं ऐसे लोगों को वोट ही नहीं करूंगा जो ऐसी राजनीति करते, जो आपस में एक हिंदुस्तान बनाना नहीं चाहते, एक हिंदुस्तान को तोड़ना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे लोगों को उनको के लिए काफ़ी जितना जलील करना चाहिए, बहुत ही शर्मनाक बात है।
बिल्कुल शर्मनाक बात है और इसीलिए यु, और युवा जो है इस देश में सबसे ज्यादा है, इसीलिए ये खुद को उनसे जोड़ने की कोशिश करता है, उन्हें बरगलाने की कोशिश करता है और इस तरीके की भाषा का प्रयोग करता है जिससे कि उनकी मानसिकता को ठेस पहुंचाई जा सके।
और हाँ, यु युवाओं को बिल्कुल।
क्या कुछ और इसकी तरफ से उन तमाम युवाओं को भड़काने के लिए इस्तेमाल किए गए हैं शब्द, वो भी सुनिए।
और कैसे कहा मेरे आका ने कि खुल जाहोला को ज़हाकुल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका, कि बातिल आया मिटने के लिए। याद रखो नौजवानों, ये मिटने के लिए आए हैं, हम मिटने के लिए नहीं आए। मैं फिर से तुमसे कह रहा हूं कि जब तक हम जिंदा हैं, दुनिया जिंदा है, दुनिया आबाद है। हम नहीं तो दुनिया नहीं। ये गुंडों को खत्म करो, ये कहां के भी गुंडे होंगे, खत्म करो इनको, मुंडी कुचलो इन लोगों की।
फिरोज खान साहब, Muslim संप्रदाय संप्रदाय के अंदर या Muslim धर्म के अंदर ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने अपनी खुद की कुर्बानी देकर लोगों की जानें बचाई हैं, लोगों को जीना सिखाया है, उन्हें जिंदगी का मतलब बताया है। ये शख्स दूसरों के सर कुचलने की बात कर रहा है।
देखें, मैंने पहले भी आपसे कहा, फिर कह रहा हूँ, Ovaisi बंधुओं का मुसलमान, इस्लाम, कुरान, हदीस से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
इनकी बातों को मुसलमान कह के ना किया जाए।
हम्म। हम्म।
ये बड़ी, ये देखें ना, ये तो मैंने बताया इसका ईमान ही नहीं है, और जिसका ईमान नहीं है वो मुसलमान नहीं है।
हम्म।
मुसलमान का मतलब है मुसलसल ईमान।
हम्म।
ये अपने ईमान पर कायम नहीं है बिल्कुल भी।
हम्म।
तो इनको मुसलमान ना कहा जाए। देखें हर दाढ़ी और टोपी वाला मुसलमान नहीं हो सकता। आ, मुसलमान का मतलब है आदमी का जो तरीका है, जो इस्लाम के तरीके पे चले, इस्लाम की किताबों को माने।
हम्म। बिल्कुल।
और जब मुसलमान ये Ovaisi बंधु हो जाएंगे, इनसे मैं <clears throat> कहना चाहूँगा, इन्हें भी बताना चाहूँगा, ये हमारे मदरसे में आ जाएं या हिंदुस्तान के किसी भी मदरसे में जाएं और इन्हें इस्लाम और कुरान की जो है तालीम तालीम की इन्हें ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। उसकी शिक्षा की जरूरत है। हम्म।
ये मानसिक तौर पे जो है दिवालियापन है इनका और इनको सही तालीम की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
और ये आएँ और बिल्कुल इन्हें इस्लाम और जब कुरान की तालीम दे दी जाएगी तो ये फिर सच्चे और पक्के मुसलमान हो जाएंगे।
हम्म।
और जब सच्चा और पक्का मुसलमान हो जाएगा तो उसका काम देश को तोड़ना नहीं होगा, जोड़ना होगा। हमारे देश को Ovaisi जैसे लोगों की ज़रूरत नहीं है, हमारे देश को मौलाना मोहम्मद अली जौहर, अशफाक उल्लाह खां और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जैसे लोगों की ज़रूरत है, ना कि ऐसे दहशतगर्दों की।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे लोगों की जरूरत है जो जो युवाओं के लिए आइडल हो सकते हैं, जिसे आज का बिल्कुल जो आइडल हैं इस देश के युवाओं के लिए।
हाँ, जो आइडल हो सकते हैं ना, आइडियल हैं। और उनको उनको मुसलमान ही नहीं, उनको मुसलमान ही नहीं, पूरा हिंदुस्तान जितनी भी कौम है सब उनको सलाम करती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल। इरफान खान साहब, अगर आइडल की बात यहां पर की जाए या ये कहा जाए कि जो इसकी तरफ से कहा जा रहा है कि हमारे धर्म संप्रदाय के अंदर हम मिटने नहीं आए हैं, हम मिटाने के लिए आए हैं, जो लोग इस तरीके से करते हैं उनके सर कुचल दो, आप सीधे सीधे तौर पर युवाओं को ये कह रहे हैं कि आप जाकर कत्लेआम मचा दो।
यस। ये बिल्कुल गलत वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, इनको ऐसे वर्ड का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
और इस पे काफ़ी हम लोग आपत्ति जताते हैं कि ये जो कर रहे हैं इनकी को अपनी क्षमा मांगना चाहिए था और इनके लिए जो सज़ा है वो होनी चाहिए थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगा कि ऐसे जो होते हैं लोग हैं, वो ऐसे ही बलि इंसानियत को तोड़ने का काम करते हैं।
हम्म। लोग हम्म। सिर्फ इंसानियत को तोड़ने का यहां पर काम कर रहे हैं। बिल्कुल ये हम्म।
हमारा मज़हब जो है इस्लाम मज़हब, वो लास्ट ये बताया गया कुरान में आया है कि कुल या अय्युहल काफिरून ला अबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबुदून मा अबुद लकुम दीनकुम वलिय दीन। उसका ये तर्जुमा है कि तुम अपने धर्म की पूजा करो, मैं अपने धर्म की पूजा करता हूँ, मैं इस्लाम धर्म को माना, मैं अपने धर्म को मानूंगा, तुम अपनी पूजा करो, मैं तुम अपनी पूजा करो, मैं अपनी पूजा करूँगा, तुम जिसको मानते हो उस पर रहो, मैं जिसको मानता हूँ उस पर।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और मोटे मोटे तौर पर अगर मैं यहां पर कहूं तो आप अपने धर्म की इज्जत कीजिए, दूसरे के धर्म की इज्जत कीजिए, अपने धर्म को मानिए, ठीक है।
उन्होंने हाँ इज्जत की दूसरे की भी धर्म की, हाँ बिल्कुल सर।
अरशद चौधरी साहब, अगर देखा जाए, अगर ये कहा जा रहा है कि आप दूसरे का जाकर सर कुचल दीजिए या आप इस तरीके का काम कीजिए और हम यहाँ पर मिटने नहीं आए हैं, ऐसी ऐसी शख्सियतें Muslim संप्रदाय के अंदर हुई हैं जिन्होंने अपनी कुर्बानियां दे दी हैं, ऐसे कई एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें लोग अपना आइडल भी मानते हैं, ऐसे लोग जो मिलकर उन तमाम लोगों के चेहरे पर या उन तमाम लोगों की जो कुर्बानियां जिन्होंने दी हैं उन्हें कहीं ना कहीं शर्मसार नहीं करते हैं।
बिल्कुल ही शर्मसार करने वाली बात है, बहुत शर्म की बात है कि इन्होंने इंटरप्रिटेशन जो किया है इस्लाम का, उसकी जो चुनिंदा इन्होंने आयत चुनी है उसका मायना इन्होंने गलत तरीके से इंटरप्रिटेशन किया, जो जो उसको व्यक्त किया है वो बहुत ही गलत तरीका है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो है, ये आया है कि जब तक एक भी ईमान वाला रहेगा, ईमान क्या है?
हम्म। हम्म।
अल्लाह को एक मानना, अल्लाह एक है।
हम्म।
जब तक इस सोच को मानने वाला एक भी इंसान रहेगा तो ये दुनिया जिंदा रहेगी, ये है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ईमान वाले का मतलब तो इंसान से है ना, किसी को मारने वाला तो इंसान नहीं हो सकता, किसी को बेवजह कत्लेआम करने वाला तो नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
दूसरा, मैं उसको और अपने संप्रदाय को अलग अलग करके देखता हूँ फिलहाल। देखो, Muslim की अपनी सोच है, युवा Muslim की अपनी आइडियोलॉजी है, अपनी फ़िक्र है। वो ना तो इनको आइडियल मानता है, ना इनके तरीके से चलता है, ना ऐसा है कि उसको एक आयत बता दी जाएगी और उसको गलत जगह पर इस्तेमाल कर लिया जाएगा तो उसके पीछे लग जाएगा।
हम्म। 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 बिल्कुल गलत इंटरप्रेट कर दिया जाएगा उसको।
अल्लाह एक है, ये बताया गया, ये तो नहीं बताया गया जो सौ को मानेगा या जो दस को मानेगा उसको मार दो।
हाँ। हम्म।
भाई उसकी अपनी सोच हो सकती है, उसकी अपनी फ़िक्र हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें किसी को अगर बताना है, हम उसको समझाकर अपने रास्ते पर ला सकते हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं है किसी को मार के अपने रास्ते पर लाओ।
हम्म। हम्म बिल्कुल। और रास्ते पे लाने के अलावा ये तो उल्टा भड़काने का यहाँ पर काम कर रहा है।
ये तो भड़काने वाली बात है, ये तो उनके लिए गड्ढा खोदने वाली बात है।
Hindu बिल्कुल बिल्कुल। और या साथ ही साथ हाँ हाँ हाँ।
ये सही बात ये इसमें जैसे जैसे लिखा हुआ था कि हम 25 करोड़ हैं, 100 करोड़ हैं, मेरा मानना है हम 125 करोड़ हैं और हम हिंदुस्तानी हैं।
हम्म बिल्कुल हम हिंदुस्तानी और इसी की बात होनी चाहिए, जोड़ने की बात होनी चाहिए।
हम ना 25 करोड़ हैं ना हम 100 करोड़ हैं।
ये जोड़ने के अलावा हिंदुस्तान को फतेह करने की बात करता है।
बिल्कुल
क्या कुछ कहा गया?
बिल्कुल, ये ये नहीं, इसको ये अधिकार किसने दिया कि ये बताए?
एक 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 वीडियो दिखाते हैं आपको जो जिसमें ये हिंदुस्तान को फतेह करने की बात कर रहा है।
आपकी ताकत मेरी कामयाबी। मैं अकेला चला जाऊं तो कुछ नहीं, आप अकेले चले जाएं तो कुछ नहीं, आप हम मिल के जाएं तो ये दुनिया को फतेह कर सकते हैं। हिंदुस्तान तो बहुत छोटा है जी।
किसे फतेह करना है मैं यहाँ पर?
ये किस ये किस हिंदुस्तान को फतेह करने की बात कर रहे हैं?
हम्म
ये ऐसा है जैसे मेरा बच्चा मेरे घर में एक है कि ये घर मेरा है, मैं लड़के जीतना चाहता हूँ।
हम्म।
अरे मेरे बाद उसी को मिलना है, मैं उसी के लिए कर रहा हूँ जो कर रहा हूँ। तो हिंदुस्तान तो सबका है।
हम्म।
फिर ऐसे में ये कहना कि मुझे हिंदुस्तान को फतेह करना है या दुनिया को फतेह करना है या दुनिया को नंबर एक तो हमें लड़के फतेह नहीं करना है।
हम्म। हम्म।
जिस चीज़ के बारे में संजीदगी के साथ मना किया गया है कि किसी का, देखो हमारे Isalam में सबसे बड़ी बात है, ये बताया गया है कि उस इंसान को बिल्कुल दोज़ख में जाना पड़ेगा, यानी नरक में, जो किसी का दिल दुखाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
किसी को दिल दुखाने वाला सबसे बड़ा गुनाहगार है और उसकी माफ़ी अल्लाह नहीं देगा, बल्कि वही इंसान दे सकता है जिसका दिल दुखाया गया हो।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये तो सौ करोड़ का दुखा रहा है इस तरीके से, बल्कि इस तरीके से देखा जाए तो 125 करोड़ का दुखा रहा है, हम भी इनमें शामिल हैं 125 करोड़। मेरे ऑफिस में भी स्टाफ है, मैं भी दस जगह जाता हूँ, हम साथ खाते हैं, हम साथ बिजनेस करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरीके के लोगों को अगर हम फॉलो करेंगे तो रियल बात तो यह है कि हम भी ख़त्म हो जाएंगे।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
हम 125 करोड़ हैं, हम इत्तेहाद से रहेंगे और ये हिंदुस्तान सबका है, Ovaisi का नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म।
जिस हालात पे बात कर रहा है इसको चले जाना चाहिए बाहर, ना कि इसको ये ताकीदगी करनी चाहिए कि मुसलमान चला जाए।
हम्म, बिल्कुल।
इसरार त्यागी साहब, अगर देखा जाए, अगर इस भाषा का प्रयोग किया जा रहा है, इसमें कहा जा रहा है कि हम हिंदुस्तान को फतेह कर सकते हैं, फतेह करने की चीज है हिंदुस्तान। हिंदुस्तान में एक साथ मिलकर, एक साथ बैठकर, एक साथ एकता के साथ रहने की चीज है। क्या ये मैसेज देना चाहिए या इस तरीके का मैसेज देना चाहिए कि हम इसे फतेह कर लेंगे, हम पाकिस्तान में तमाम चीजों को ले जाएंगे?
अरे Ovaisi साहब, बड़ी मुश्किल से 600-700 साल पहले ये आता था कि भाई फतेह करना है, अब इसको फतेह करना है, अब उसको फतेह करना है, और कत्लेआम होते थे फतेह करने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
मैं कहता हूं कि हम बहुत आगे आ गए हैं, फतेह करने वाला सिलसिला जा चुका है, अब आज़ादी का है।
हम्म हम्म
ये जो दौर चल रहा है वो आज़ादी का है और हर इंसान को अपनी बात कहने का ये दौर चल रहा है और आप इसी वजह से इस दौर में रहते हुए इतनी बातें बोल पा रहे हैं, नहीं तो फतेह आप क्या करते, आप कुछ हो ही नहीं जो फतेह करने की बात करोगे।
हम्म हम्म हम्म
आपके पास है क्या जिससे आप, जिसके बलबूते आप ये कहते हो कि हम हिंदुस्तान की कहा है कि फतेह करने की बात कहते हैं।
ये हिंदुस्तान
दूसरी
अभी आज
क्या
बात,
आज के वक्त में जब
नहीं,
दूसरी बात।
बेरोजगारी, भ्रष्टाचार इतने बड़े बड़े मुद्दे हैं जो मुंह खोलकर खड़े हैं हिंदुस्तान के सामने, ये लोग फतेह करने की बात कर रहे हैं, ये Hindu Muslim को लड़ाने की बात कर रहे हैं।
हाँ, मुद्दे हैं। हम्म
अरे अगर लड़ना है, अपने आप को साबित करना है तो लड़ाई से नहीं, एक छोटी लकीर के सामने एक बड़ी लकीर खींचो तो साबित होता है कि हाँ हम बड़े हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर ये अपने संप्रदाय को, अपनी जाति विशेष को ऊपर लाना चाह रहे हैं तो अपने यहाँ से आईएएस पैदा करें, पीसीएस पैदा करें, ज़्यादा से ज़्यादा भर्ती लें, शासनिक प्रशासनिक पोस्ट में जाएं।
हम्म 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 हम्म
तो उसके लिए एक पॉजिटिव वे देना होगा अपनी कौम को, अपनी जमात को, जिसको ये कहते हैं ना, इसको ये कहते हैं मजबूत बनो।
हम्म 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 हम्म
जमात को मजबूत बनाने का तरीका है उसको एजुकेशनली हाईली उसको पूरे तरीके से इस चीज के लिए तैयार करना है कि दिक्कतें आएंगी।
हम्म हम्म हम्म
125 करोड़ लोगों के सामने अगर एक एक आदमी को कामयाब होना है तो उसको एक्स्ट्रा एक्सीलेंट परफॉर्मेंस देना होगा, लड़ाई में नहीं, तलवार के बल पर नहीं, बल्कि कलम के बल पर।
हम्म नहीं, 125 करोड़ पर क्या इसका क्या कहना है वो भी सुनवा देते हैं आपको।
हिंदुस्तान, हम 25 करोड़ है ना, तुम 100 करोड़ है ना, ठीक है, तुम तो हमारे से इतने ज्यादा है। 15 मिनट के लिए पुलिस को हटा लो, बता लेंगे किसमें हिम्मत है, कौन ताकतवर है। 15 मिनट हटा लो।
इसके आगे हमें कुछ नहीं कहना है। इस प्रतिक्रिया को सुनकर, इस वीडियो को सुनकर तमाम दर्शक जो इस वक्त अपने टीवी सेट के सामने बैठे हुए हैं वो समझ सकते हैं कि किस मानसिकता के तहत इसकी तरफ से इस तरीके की बयानबाजी की जा रही है और कानून व्यवस्था को ये क्या समझता है। और इससे आगे कहने के लिए कुछ नहीं बचता है। लगातार हमारी ये सीरीज तब तक चलती रहेगी, हम वो तमाम कड़ियां आपके सामने लाते रहेंगे जब तक कि इसकी काली करतूतें जनता के सामने नहीं आ जाती और जब तक एमआईएम को बैन नहीं किया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, युवाओं की तरफ से अपनी प्रतिक्रिया रखने के लिए और इस पूरी कड़ी में हमारा हिस्सा बनने के लिए। इसी के साथ हमारी आज की इस पेशकश में इतना ही। जय हिंद।